तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? I hope आप सब बिल्कुल बढ़िया होंगे। तो एक बार फिर आप लोगों का स्वागत करता हूं भाई एक नए Video में। और आज जो अपन Video लेके आने वाले हैं वो होने वाली है Honda SP 125 2022 update को लेके। तो यार इससे पहले मैंने एक Video बनाया था जिसमें मैंने आप लोगों से बातें की थी 2022 अपडेट्स को लेके, जो मेजर तीन चार अपडेट हुए हैं Honda की SP 125 में। तो वो Video अगर आप लोगों ने नहीं देखा है तो ऊपर I card में आपको लिंक दे दूंगा, वो Video जरूर देख लेना। उसमें अपन ने डिटेल में बात करी है कि क्या क्या अपडेट 2022 मॉडल में Honda ने अपनी SP 125 में किए हैं। आज के Video में अपन बात करने वाले हैं उस एक अपडेट की जिसको मैंने वहाँ पे पॉज कर दिया था और मैंने आपको कहा था कि डिटेल में अपन बात करेंगे नेक्स्ट Video में इस अपडेट के बारे में कि ये अपडेट Honda ने इतनी बड़ी कॉस्ट कटिंग क्यों करी। तो ये जो अपडेट अपनी होने वाली है ये होने वाली है फ्रंट Disc brake को लेके, तो उसी से रिलेटेड होगा अपना आज का Video. तो Video देखना पूरा एंड तक। उससे पहले अगर आप इस channel पे नए हो और इस channel को आप लोगों ने SCBRIBE नहीं किया हुआ है तो भाई SCBRIBE करके बेल आइकन दबा देना और नोटिफिकेशन को कर देना ऑल, ताकि बाइक से रिलेटेड इसी तरह का कंटेंट आप लोगों से मिस ना हो। तो चलिए भाई शुरू करते हैं और डिटेल में बात करते हैं कि क्यों करी है Honda ने ये अपडेट इस Video में। तो यार सबसे पहले बात करते हैं कि Change क्या हुआ है। तो यार वैसे ये Change मुझे पर्सनली पसंद नहीं आया, क्योंकि Honda को ये थोड़ा नहीं करना चाहिए था कॉस्ट कटिंग में, क्योंकि आठ सौ हज़ार रुपये बढ़ाए हैं। तो सबसे पहले मैं बात करूँ कि एक मेजर Change क्या हुआ है, वो हुआ है side stand cut off sensor यहाँ पे अब जो है Honda ने दे दिया है। और उसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए एक ऐसी चीज़ जिसमें जिसको जिसमें मतलब थोड़ी सी क्वालिटी गिरा दी, तो लोगों का ध्यान सारा जो है वो इस अपडेट पे चला गया, क्योंकि लोगों को जो है इसमें side stand cut off sensor ही चाहिए था, क्योंकि सेफ्टी फीचर्स मायने रखता है और सेफ्टी के लिए बहुत ज़रूरी है। तो सब लोगों का ध्यान उधर चला गया कि यार चलो Honda ने ये एक अच्छी अपडेट कर दी, आठ सौ हज़ार रुपये बढ़ा दिए और आपको side stand cut off sensor दे दिया। लेकिन साथ ही साथ Honda ने एक फ्रंट वाले डिस्क में एक Change और करा है जो कि क्वालिटी को डाउन करता है। तो आपको यहाँ पे दिख रहा होगा साइड में पहले यहाँ पे ये आपको दो वायर दिखते थे, तो वो दो वायर जो थे वो एक तरह से दो कैलीपर थे वो, तो ब्रेकिंग जो थी वो पहले बहुत मजबूत थी। पुरानी वाली जो एसपी आती थी 2020-21 में, वहाँ पे दो कैलीपर आते थे, दो वायरिंग यहाँ पे आपको देखने को मिलती थी। बट अब उसको जो है सिंगल कैलीपर कर दिया है और सिंगल वायर कर दिया है Honda ने अपनी 2022 अपडेट में। तो इसका इफेक्ट क्या होगा, देखो इसका इफेक्ट होगा, एक तो जो 2020-21 मॉडल चला रहे हैं उनको मतलब ये रियल फील होगा, जो डायरेक्ट 2022 मॉडल पे आया है उसको इतना रियल फील नहीं होगा। और जब आप इसको लो स्पीड पे चलाओगे, यानी कि 50-60 की स्पीड पे चलाओगे, तब आपको कोई खासा ब्रेकिंग में फील नहीं होगा। बट जब आप इसको हाई स्पीड पे क्रूज करोगे, जैसे कि 80-90 की स्पीड पे चलाओगे, तब आप इमरजेंसी ब्रेक या फिर ब्रेकिंग यूज़ करोगे, तब आपको कहीं ना कहीं पता लगेगा कि जो ब्रेकिंग है वो डाउन होगी। आ, ये मान लो जहां आपको पहले पुराने वाले वर्जन में 100% ब्रेकिंग मिल रही थी, तो यहाँ पे आपको 75-80% ब्रेकिंग ही इसकी देखने को मिलेगी। तो बस यही है कि ये अपडेट यार नहीं करनी चाहिए थी। हालांकि बहुत इसका कोई ऐसा मेजर इफेक्ट नहीं है कि ब्रेकिंग पे बहुत ज़्यादा इफेक्ट पड़ेगा और ब्रेकिंग आपकी बहुत कमज़ोर हो जाएगी, ऐसा कुछ नहीं है। बट फिर भी एक मतलब एक सेफ्टी के फीचर से जो आपने पहले दे रखा था तो उसको एक Change क्यों करना, जो क्वालिटी आपने मेंटेन कर रखी है पहले उस क्वालिटी को क्यों गिराना। जब आपने पहले डुअल कैलिपर में दे रखा है तो अब भी वही चलने देते।
आपने side store side stand cut off sensor दे दिया, वो बहुत अच्छी चीज़ लगी, वो एक अच्छा अपडेट था, उसके लिए आपने पैसे भी बढ़ाए तो कोई दिक्कत नहीं है। बट यहाँ पे जो है ब्रेकिंग के मामले में थोड़ा मतलब अगर वो पहले वाला ब्रेक रहता तो वो काफ़ी जो है ब्रेकिंग पहले से मजबूत थी, वही ब्रेकिंग अभी भी रहती। अभी कहीं ना कहीं जब आप हाई स्पीड पे चलाओगे तो आपको पता चलेगा कि यार हाँ थोड़ा ब्रेकिंग में इशू आएगा। तो बस यही था अपन को बताना था कि भाई ये Honda ने एक जो बड़ी अपडेट करी side stand cut off sensor, उसके साथ साथ छुपके से ये एक क्वालिटी भी डाउन कर दी ताकि लोगों का ध्यान सारा उधर चला जाए और इस अपडेट के बारे में ज़्यादा लोगों को जो है पता भी नहीं था। तो बस यही था अपना Video. बाकी पुरानी में और नई में क्या क्या चेंजेस हुए हैं और क्या क्या मतलब फीचर्स हैं, क्या क्या अपडेट्स हैं, वो सारी अपन एक सेपरेट Video बनाएंगे, क्योंकि अपने पास 2020 के एंड वाला मॉडल भी है अर्जुन के पास, उससे अपन इसको कंपेयर करेंगे कि भाई पहले क्या क्या था अच्छा और अब क्या क्या हो गया है अच्छा। तो वो एक डिटेल कंपैरिजन Video बहुत जल्द आपके लिए लेके आएंगे। तो उसके लिए उसके लिए यार आपको चैनल को SUBSCRIBE करके और बेल आइकन दबाना है और नोटिफिकेशन को ऑल करना है ताकि बाइक से रिलेटेड इसी तरह का कंटेंट आप लोगों से मिस ना हो। इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हो, अगर आपकी कोई भी क्वेरी हो आप डीएम कर सकते हो, या किसी भी तरह से बाइक से रिलेटेड कोई भी Video आप लोगों को चाहिए हो तो मैं Video आप लोगों को बना के पहुंचा दूंगा। देखो हो सकता है Video थोड़ा डीले बने, बट मैं आप लोगों तक पहुंचा दूंगा। ऐसा नहीं है कि आपने डीएम किया या comment किया और अगले दिन आपको Video मिल जाएगा, ऐसा नहीं है। बहुत सारी चीज़ें देख के फिर उस हिसाब से Video बनाना पड़ता है, बट Video आपको मिल जाएगा। तो बस यही था अपना Video. Video पसंद आया हो तो LIKE कर देना और अगर चैनल पर SUBSCRIBE नहीं किया हो तो SUBSCRIBE करके बेल आइकन दबा देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट Video में। Till the time ride safe and always wear a good quality helmet. Good bye.